सीएस स्टूडेंट को लेकर के बहुत ही अच्छा ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आ रहा है। आप सारे सीएस स्टूडेंट को ये ANNOUNCEMENT के बारे में जानना चाहिए। ANNOUNCEMENT बताने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिएगा ताकि आपको एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट हो या ANNOUNCEMENT मिस नहीं हो पाएगा। सबसे पहले आपको icsi के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो यहाँ पे देखोगे एक ANNOUNCEMENT आया हुआ है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पॉइंट नंबर थ्री में देखोगे Registration of CS executive program between 1 अप्रैल 2021 से लेकर के 31 मार्च 2022 तक में Registration करोगे CS executive में, वो स्टूडेंट जिनका लॉस्ट हो गए कोविड नाइन्टीन के कारण पेरेंट्स या उनका लीगल गार्जियन, तो उनको Registration करते टाइम में उनको छूट मिलेगा, पैसे में छूट मिलेगा। और पॉइंट नंबर फोर देखोगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले ऐसा रूल नहीं था, अब रूल चेंज हो गया। पहले क्या रूल था, C S double E T का एग्जाम सारे स्टूडेंट को देना पड़ता था अगर उनको सीएस करना होगा तो। सिर्फ दो स्टूडेंट को नहीं देना पड़ता, या तो वो CA हो नहीं तो CMA होना पड़ता था, तब वो जाकर के उनको C S double E T नहीं देना पड़ता था, डायरेक्ट एंट्री से Registration ले सकते थे CS executive में। बट अब जो स्टूडेंट ग्रेजुएशन हो या पोस्ट ग्रेजुएशन हो, वो अब स्टूडेंट डायरेक्ट एंट्री से Registration ले सकते हैं CS executive में। अब CSEET exam देना कंपलसरी नहीं हो गया। तो ये बहुत ही अच्छा न्यूज है कि अगर जो स्टूडेंट का ग्रेजुएशन कंप्लीट है लेकिन ग्रेजुएशन में मिनिमम 50% मार्क्स चाहिए, तब आप डायरेक्ट एंट्री से Registration ले सकते हो CS executive में। इस रिलेटेड ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आज का डेट 23 जून 2021 को आया है। icsi का ऑफिशियल ANNOUNCEMENT आप लोग भी देख सकते हो icsi के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके। लेकिन ये कब से इफेक्टिव होगा कि कब से, तो यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि 20 जून 2021 से ये रूल इफेक्टिव होगा। आपने अभी तक Chartered Studies टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लीजिए। कैसे ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो Chartered Studies. आप चाहो तो Chartered Studies इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हो, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, या आप इंस्टाग्राम पे सर्च कर सकते हो Chartered Studies. और लास्ट में एक बार फिर से रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल NOTIFICATION बेल दबा दीजिएगा ताकि आपको एक भी सीएस रिलेटेड अपडेट हो या ANNOUNCEMENT मिस नहीं हो पाएगा। और मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में।